हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल अब की बार एक रोजगार मैथमेटिक्स के क्वेश्चन लेकर आ चुका हूं। मैं टॉप टेन क्वेश्चन बताने वाला हूं जो पिछले पेपर में पूछे गए हैं, वही प्रश्न मैं आपके लिए उठा कर लेकर आता हूं, जिससे कि आपको ये आइडिया हो जाए कि किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और किस तरीके से आपको उनको सोल्व करना है। मैं ऐसे क्वेश्चन आपके लिए लेकर आता हूं जो कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगे और आप एग्जाम में जाते ही उन्हें बहुत अच्छे से कर पाएंगे। आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताता हूं जिससे कि आप बहुत ईजी से उन सवालों को निकाल पाएँ और अपना टाइम भी बचा पाएँ। तो चलिए गाइस, ज़्यादा समय लेते ना हुए शुरू करते हैं वीडियो को। उससे पहले आपको बताना चाहता हूँ, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें। साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करिएगा ताकि और बच्चों तक भी ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे जो है, सोलह के वर्गमूल तथा चार के वर्ग का गुणनफल ज्ञात कीजिए। सबसे बड़ी दिक्कत बच्चों, जब मैथमेटिक्स में बच्चा जाता है, अगर वो थोड़ा सा भी वीक है मैथ में, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम उसे ये लैंग्वेज करती है, क्योंकि लैंग्वेज जब वो समझता है इस लैंग्वेज को तो अच्छे से समझ नहीं पाता कि ये कहना क्या चाह रहा है और करना क्या होगा हमें। तो ये अगर चीज़ आप नहीं समझ पाओगे तो ही आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आने वाली है। अब देखिए, इस सवाल को अच्छे से समझिए कि ये कहना क्या चाह रहा है। ये सवाल एग्जाम्पल कह रहा है सोलह के वर्गमूल, सोलह के वर्गमूल, वर्गमूल क्या होता है बच्चों? वर्गमूल होता है यदि आप किसी भी संख्या का कोई वर्गमूल निकालते हैं, जैसे यहाँ पे इसने कहा है सोलह के वर्गमूल तथा चार के वर्ग का गुणनफल। गुणनफल यानी कि दोनों का यहाँ पे गुणनफल करना है और चार का वर्ग, वर्ग का मतलब क्या होता है बच्चों? अगर मैं इसका स्क्वायर करता हूँ, स्क्वायर समझ में आ रहा है आपको? स्क्वायर का मतलब होता है यानी चार की चार में गुना करना। अगर मैं इसको यहाँ पे सोल्व करता हूँ तो मुझे पता चल गया वर्गमूल यहाँ से निकालूंगा इसका, तो वर्गमूल कितना आ जाएगा बच्चों? चार आ जाएगा, और यहाँ पे इसका कितना हो जाएगा? सोलह हो जाएगा। अगर मैं इस दोनों की गुना करता हूँ तो बच्चों यहाँ पे कितना आंसर आ जाएगा? चौंसठ आ जाएगा। और चौंसठ आपके किस आंसर में? ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे अगर इस चीज़ को समझ पाते हैं तो वो सवाल को बहुत ही ईजी तरीके से काट सकते हैं और अपना टाइम भी बचा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस लैंग्वेज में ही अटक जाते हैं। अगर लैंग्वेज बच्चों आपने सही तरीके से पढ़ ली तो आप सवाल भी बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो मैं आपसे कहूँगा कि एक बार सवाल को अच्छे से पढ़ना है जिससे कि आप सवाल को इजी से निकाल पाएं बच्चों। चलिए प्यारे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक आदमी 25% की हानि पर एक मेज को बयालीस सौ रुपये में बेच देता है। उसे 25% लाभ कमाने के लिए मेज को कितने रुपए या कितने मूल्य में बेचना होगा? बहुत ही सिंपल सवाल है, ज़्यादातर एग्जाम में ये सवाल पूछे जाते हैं। तो इसको निकालने के लिए आपको क्या करना है, देखिए एक मेज है, जो आदमी है एक मेज को 25% की हानि पर बेचता है। 25% की हानि का मतलब होता है बच्चों, आपको एक चीज़ मैं यहाँ पे समझा दूं, बहुत सारे बच्चे इसमें दिक्कत मानते हैं। देखिए हर चीज़ अपने में क्या होती है बच्चों, यहाँ पे 100%, आप किसी भी चीज़ को अगर करते हैं तो वो अपने में क्या होती है बच्चों, 100% होती है। इस 100% से ही आपको सारी सवाल निकालने हैं। अगर परसेंटेज के सवाल आ जाते हैं तो आपको प्रतिशत यहाँ से निकालना है। हर चीज़ अपने में हंड्रेड परसेंट है। अब इसमें कहा है पच्चीस परसेंट की हानि, अगर मैं सौ में से घटा के लिखूँ यहाँ पे कितना हो जाएगा, यानी कि पिछहत्तर हो जाएगा, यानी कि पिछहत्तर परसेंट हमारे पास रह गया। पच्चीस परसेंट की हानि के बाद इसने ये वस्तु कितने में, यानी कि बयालीस सौ रुपये में बच्चों यहाँ पे बेच दी।
बेचता है इसको। कहना चाह रहा है कि उसे 25% लाभ कमाना चाहिए, यानी कमाने के लिए वो बेच कितने रुपए में बेचे। अब वो कह रहा है जब आपको पता होगा जब मैं हानि कर रहा हूँ तो 100 में से घटा के कर रहा हूँ, अब मैं यहाँ पे लाभ पा रहा हूँ तो 100 में जोड़ेंगे यानी 100 में जोड़ देंगे तो हमें पता चल गया 125, यानी 125% हम यहाँ पे कर लेंगे। अब इसने ये पूछा है, अब इसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला याद रखना है। यहाँ पे जो आपकी हानि पे बेची हुई चीज़ है बटे हानि परसेंट लिख देना है यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे कितने में लेना चाहता है वो, तो 125, 125% में यहाँ पे इसको ये लेना चाहता है। परसेंटेज है दोनों, और परसेंटेज से परसेंटेज से परसेंटेज खत्म हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप इसको निकालना चाहते हैं, कोई भी चीज़ अपने में 100% होता है, यहाँ पे पच्चीस थी पिछहत्तर हो जाएगा बच्चों, और 25 पंजे 125 हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ से इसे निकालोगे तीन एकम तीन, तीन चौक बारह यानी चौदह हो जाएगा, और चौदह पंजे सत्तर हो जाएगा बच्चों। सत्तर का मतलब कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका, तो आपका 7000 यहाँ पे सही आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपको बहुत ही ईजी तरीके से निकाल देना है ये सवाल। बहुत सारे बच्चे ऐसे सवालों में कंफ्यूजन आ जाता है क्योंकि वो परसेंटेज में घटाएं या जोड़ें, इस तरीके से अगर वो समझते हैं तो सवाल थोड़ा सा क्रिटिकल हो सकता है आपके लिए, लेकिन इस सवाल को अगर इस तरीके से आप निकालेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब चलते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो क्या कह रहा है बच्चों इस क्वेश्चन में देख लेते हैं। एक आदमी ने 360 रुपये में 144 संतरे खरीदे और 10% के लाभ पर बेच दिया। उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचे? बहुत ही अच्छा सवाल है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है बच्चों। एक आदमी ने 360 रुपये में, टोटल हमें 360 रुपये खर्च करके 144 संतरे बच्चे हमने लिए। 144 संतरों का मतलब है दर्जन कितने होते हैं बच्चों, दर्जन मैं यहाँ से 12 से भाग देता हूँ तो यहाँ पे मुझे पता चल गया 12 दर्जन संतरे जो इसने डी यहाँ पे दर्जन मान लेते हैं, 12 दर्जन संतरे इन्होंने 360 रुपये में खरीदे बच्चों। एक दर्जन संतरे की यदि मैं कीमत जानना चाहता हूँ तो मुझे पता चल गया 30 रुपये बच्चों यहाँ पे आ चुकी है एक दर्जन की कीमत। कहना चाह रहा है उसे 10% लाभ पर बेचना है इसको, तो 10% लाभ पे बेचने के लिए क्या करना पड़ेगा, 30 रुपये है, 10% का मतलब कितना होता है 110 बटे हंड्रेड मैं यहाँ पे कर दूंगा, जीरो से बच्चों जीरो खत्म हो जाएगी, ग्यारह तीन तैंतीस मुझे पता चल गया, 33 मेरा यहाँ पे सही आंसर आ जाएगा, क्योंकि वो किस दर से बेचेगा तो 33 रुपये दर्जन से बेचेगा। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही करेक्ट हो जाएगा आंसर। किस बच्चों को ऐसे सवाल समझ में नहीं आते वो बच्चे कमेंट जरूर करें। अगर आपको लगता है इस सवाल में कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा तो मैं दोबारा से समझा देता हूँ। देखिए एक आदमी ने 360 रुपये में 144 संतरे खरीदे। 144 संतरे खरीदने का मतलब है 12 दर्जन, यानी 12 दर्जन संतरे उसने कितने 360 रुपये में खरीदे। 360 रुपये में एक दर्जन की कीमत हमने 30 रुपये निकाल ली। अब इस 30 रुपये पे उसने कहा है 10% का लाभ उसे चाहिए, तो 10% का लाभ हमने यहाँ पे ले लिया। 33 रुपये आपका सही दर्जन आ चुके हैं कि उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचेगा 10% के लाभ पर, तो 33 रुपये दर्जन वो यहाँ पे बेचने वाला है बच्चों।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए की लंबाई बी की लंबाई का पाँच बटे आठ है तो बी की लंबाई ए से या ए की लंबाई का अनुपात कितना होगा, यानी बी की लंबाई से ए की लंबाई का अनुपात क्या होगा। ऐसे क्वेश्चन जनरली एग्जाम में बन जाते हैं। देखिए ए की लंबाई बी की लंबाई से, अब इसने पूछा है बी की लंबाई से, जो बी है हमारे पास यहाँ पे बी है, बी की लंबाई का पाँच बटे आठ मैं यहाँ पे कर देता हूँ तो मुझे ए की लंबाई प्राप्त होती है। अगर मैं इस चीज़ को यहाँ पे इस तरीके से निकालता हूँ, अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, ये वाली चीज़ इधर जाएगी, भाग में बराबर से नहीं गुना में चली जाएगी, तो यहाँ पे मुझे यहाँ पे पता चल गया बी इंटू फाइव मैं यहाँ पे कर देता हूँ, बराबर इसको करता हूँ तो एट ए यहाँ पे आ जाएगा। अगर आप इस तरीके से निकालते हैं तो इस तरीके से निकाल सकते हैं आप। यहाँ पे आप एलसीएम ले सकते हैं किसी भी संख्या का, यहाँ पे पाँच और आठ का एलसीएम अगर मैं लेता हूँ यहाँ पे चालीस आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे चालीस लेते हैं ये चालीस हो जाएगा। अब बी की लंबाई, ए की लंबाई और बी की लंबाई बताता हूँ मैं आपको। ए और बी की लंबाई यहाँ पे पूछी गई है, तो मैं पाँच से भाग दूंगा चालीस को तो पाँच अट्ठे चालीस आ जाएगा, यहाँ पे आठ आ जाएगा, और यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ आठ पंजे चालीस तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको सवाल करना है। एक शॉर्ट ट्रिक भी है इसकी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब शॉर्ट ट्रिक क्या है, जब भी आप इस तरीके से कर लें तो बी का अनुपात आपका बी और ए का अनुपात दोनों चेंज हो सकते हैं, आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं अपने अनुपात को, उस तरीके से भी आप समझ सकते हैं कि कौन सा आंसर हमारा आना है। लेकिन मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा कि आपको एलसीएम ले लेना उसी संख्या का, तो आपको बिल्कुल सही तरीके से आपका सवाल यहाँ पे निकल के आ जाएगा बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक मिश्र धातु है जर्मनी सिल्वर में तांबे और जस्ते का अनुपात, तांबे और जस्ते का अनुपात इक्कीस अनुपात सोलह है बच्चों, इक्कीस अनुपात सोलह, जबकि निकिल और जस्ते का अनुपात सात अनुपात चौबीस है बच्चों। तथा मिश्र धातु में तांबा, जस्ता, निकिल का अनुपात क्या होगा। यहाँ पे इसने पूछा है मिश्र धातु बनाई है जिसमें तांबा, जस्ता और निकिल का अनुपात क्या होगा। बच्चों एक ट्रिक इस सवाल की आपको बताने वाला हूँ। अगर आपकी इन चारों से इन चारों से कोई संख्या डिवाइड हो रही है तो वही आपका आंसर है। देखिए यहाँ पे सत्रह आपका डिवाइड नहीं हो पा रहा है, अड़सठ की बात करता हूँ तो अड़सठ भी डिवाइड नहीं हो पा रहा है, इक्कीस की बात करता हूँ तो ठीक है, लेकिन सोलह से छः डिवाइड नहीं हो पा रहा है, तो एक ही ऑप्शन बचा। किस तरीके से, इक्कीस तीन तिरसठ होते हैं, सोलह तीन अड़तालीस होते हैं, सात दूनी चौदह होते हैं, चौबीस दूनी अड़तालीस होती हैं, यानी कि ये सारी संख्या संख्या से कट रही है, तो आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो गया। आपको निकालने की जरूरत नहीं है। अगर आप निकालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जिस तरीके से तांबा है तांबा के लिखिए, यहाँ पे जी है जस्ता लिखिए, उसके बाद यहाँ पे निकिल है निकिल लिखिए, उसके बाद यहाँ पे अगर आपको अनुपात यहाँ पे सबका पता है निकिल है, उसके बाद सेकंड यहाँ पे बता दिया है इसने निकिल और जस्ते का अनुपात, निकिल और जस्ते, जस्ते का अनुपात चौबीस है, इसको उल्टा कर लीजिएगा, यहाँ पे सोलह कर दीजिएगा, यहाँ पे चौबीस कर दीजिएगा। इन सभी की अगर आप गुना करेंगे तो गुना करने के बाद जो भी अनुपात आएगा आपका यही अनुपात आने वाला है। आप निकाल भी सकते हैं, मैंने आपको तरीका भी बता दिया किस प्रकार आपको निकालना है, और आप डायरेक्ट भी इस तरीके से निकाल सकते हैं। इससे आपके एग्जाम में बहुत ही कम समय लगेगा बच्चों। आप दोनों में से जोन सा भी आपको फॉर्मूला अच्छा लगे, जोन सी ट्रिक अच्छी लगे, वो आप रख सकते हैं।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, वर्तमान में राम अपने पुत्र की आयु का चार गुना है, पाँच वर्ष बाद वह अपने पुत्र की आयु का तीन गुना होगा। इनकी वर्तमान आयु आपको ज्ञात करनी है कि इनकी वर्तमान क्या आयु रहने वाली है। बच्चों इसमें दो तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए वर्तमान में राम जो है अपने पुत्र की आयु का चार गुना है। इसे मैं सबसे तरीका, बहुत अच्छा तरीका आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ यहाँ पे। अगर आप x मान के चलते हैं तो x से भी निकाल सकते हैं आप इसको, लेकिन मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ। जैसे आपने यहाँ पे ऑप्शन उठाया, आपने यहाँ पे उठा लिया साठ, साठ की बात करता हूँ तो यहाँ पे ये चार गुना होना चाहिए, तो मुझे पता चल रहा है यहाँ पे ये चार गुना है। अगर ये चार गुना है तो मुझे पंद्रह चौके साठ हो गया। पाँच साल बाद बच्चों ये कितना हो जाएगा, पैंसठ का हो जाएगा, और पाँच साल बाद ये बीस का हो जाएगा, तो ये पैंसठ तो हो नहीं सकता, यानी कि ये नहीं हो सकता आपका सही आंसर। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं, आपको यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ जाएगी। यहाँ पे देखिए ये कितना है बच्चों, चार गुना है, इसकी ये चार गुना है, और पाँच साल बाद ये इसका पिता कितने का हो जाएगा, पैंतालीस का हो जाएगा, और ये कितने का हो जाएगा, पंद्रह का हो जाएगा। ये इससे तीन गुना है या नहीं है, ये तीन गुना बिल्कुल है, तो यहाँ पे ये तीन गुना ही होना चाहिए, तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। एक तरीका तो ये है जो आप सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं। एक तरीका है वर्तमान में राम अपने पुत्र की आयु का चार गुना है, राम जो है एक्स है, ठीक है, और पुत्र आपका जो पुत्र है यानी कि राम हो गया, और राम का जो पुत्र है वो जो है चार गुना छोटा है, यानी किसी चीज़ से, यानी कि ये इतना है, यानी कि इतना हो जाएगा, ये ये पिता मान लेते हैं, ये सन मान लेते हैं हम। उसने कहा पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद ये बच्चों बढ़ जाएगा, पाँच ये भी बढ़ेगा, लेकिन ये जो है चार वर्ष उससे छोटा है, तो इसे बराबर करने के लिए हम इसमें चार की गुना कर देंगे बच्चों, नहीं कर देंगे, तब ये बराबर हो पाएंगे यहाँ पे। अब ये बराबर हैं, अब आप इसको निकाल सकते हैं, आयु में पुत्र की आयु से तीन गुना होगा, उस चीज़ को आप निकाल के यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको सबसे बेस्ट तरीका बताऊंगा कि आपको ये ऐसे सवाल जो है ऑप्शन से अचीवमेंट करने चाहिए। अगर ऑप्शन ऑप्शन से अचीव आपने कर लिया तो बहुत अच्छे तरीके से आप अपना टाइम भी इसमें बचा सकते हैं बच्चों। चलिए प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तीन घंटियां क्रम से पंद्रह, बीस और तीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं। यदि ये प्रातः ग्यारह बजे यानी ग्यारह बजे ग्यारह बजे ये बजी हो और बजे एक साथ बजी हो तो वो अब जो है एक साथ कब बजेंगे, यानी दोबारा एक साथ कब बजेगी। इसका कहने का मतलब ये है बच्चों, सबसे पहले आपको लैंग्वेज पकड़नी है कि सवाल कहना क्या चाह रहा है, एग्जाम पर पूछना क्या चाह रहा है, तभी तो आप बता पाओगे इसी चीज़ को। क्योंकि मैंने बहुत सारे बच्चे ऐसे देखे हैं जो सिर्फ पढ़ने में ही गलती कर जाते हैं, सवाल उनको आता है वो सोचते हैं इतने ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं वो कि सवाल को गलत कर देते हैं। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है, आपको ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं होना है, आपको अच्छे से सवाल पढ़ना है और अच्छे से उसका आंसर देना है। बहुत एक मिनट एक सवाल के लिए बहुत ज़्यादा होती है बच्चों। देखिए तीन घंटे क्रम से पंद्रह बीस तीस मिनट में बजती है। अब आप एक चीज़ बताइए, यहाँ पे कोई घंटी पंद्रह मिनट में यहाँ पे बज रही है, उसके बाद बीस मिनट बाद बज रही है, तीस मिनट बाद बज रही है, तो इनका एलसीएम मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। एलसीएम मैंने इनका लिया तो मुझे पता चल गया साठ इनका एलसीएम आ गया। साठ मिनट, साठ मिनट का मतलब है यानी एक घंटा, एक घंटा, एक घंटा, यानी एक घंटे बाद दोबारा बजेंगी ये। अब जब सुबह 11 बजे एक साथ बजी हैं तो अगले बार एक घंटे बाद कितने बजेंगे बच्चों, तो एक घंटे बाद क्या बजेगा, 12 बज जाएंगे। तो 12 बजे भी ये दोनों घंटियां, तीनों घंटियां एक साथ बजेंगी बच्चों। बिल्कुल भी 30 सेकंड भी नहीं लगेंगे आपके सवाल में। अगर आप अच्छे से उसे ट्रीट करते हैं सवाल को तो बहुत अच्छे से आप आंसर निकाल पाएंगे। बच्चों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि हम अभी आपके लिए सीरीज मैंने स्टार्ट कर दी है। अभी आपको जनरल नॉलेज और हिंदी की वीडियो भी आपको मिल जाएंगी, रीजनिंग की क्वेश्चन की वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, आपको डिस्क्रिप्शन में भी रीजनिंग की वीडियो मिल जाएगी और आपको वीडियो के अंत में भी देखने को मिल जाएगी। हमारी जो रीजनिंग की मैंने वीडियो अभी अपलोड करी है रिसेंटली, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है। टॉप 10 क्वेश्चन है उसमें भी जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं अभी तक, वही क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आता हूं बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक यात्री ने बस में यात्रा करते हुए पाया कि बस में 35 विद्युत खंभे एक मिनट में पार कर लेती है। यानी बस जो है, जो 35 विद्युत खंभे हैं उसे एक मिनट में पार कर लेती है। यानी कि दो खंभों के बीच की दूरी 50 मीटर है, तो बस की रफ्तार कितनी हुई ये बतानी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इन सवालों को बहुत अच्छे से कर पाएंगे बच्चों। अगर आपके कॉन्सेप्ट में ही दिक्कत है तो आप इन सवालों को बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आपके साथ आने वाली है। आज मैं कोशिश करता हूं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने की। देखिए, एक यात्री ने बस में यात्रा करते हुए पाया कि बस में पैंतीस विद्युत खंभे, जो बस है बस में 35 विद्युत खंभे एक मिनट में पार कर लिए। टोटल 35 खंभे हैं और दो खंभों के बीच की दूरी 50 मीटर है। अब आपको मैं यहाँ बताता हूँ, अगर खंभे हैं हम यहाँ पे इस तरीके से मैं यहाँ पे खंभे लगा देता हूँ, तीन खंभे मैंने यहाँ पे लगाए, तो तीन खंभों की बीच की दूरी अगर मैं आपको देखना है, यहाँ पे आपको 50 50 100 हो गई है। लेकिन तीन खंभे अगर मैं इसको तीन से गुना कर दूं 50 से, तो मुझे यहाँ पता चल रहा है 150 हो गई, तो सवाल गलत हो गया बच्चों, क्योंकि दूरी तो तीन खंभों के बीच की 100 है और मैं ले रहा हूँ 150। बस यही कॉन्सेप्ट आप समझ जाइए। तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। ये कॉन्सेप्ट करेगा जब भी आप खंभों की स्थिति जाने तो उससे एक कम कर लीजिएगा। कितना कम करना है, देखिए 35 खंभे ये बता रहा है, तो आपको क्या करना है, 34 खंभे हैं, टोटल कितनी है, पाँच पचास मीटर की दूरी है एक खंभे के बीच, तो टोटल 1700 मीटर, 1700 मीटर आ गई। ये मीटर है बच्चों, मीटर है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा विद्युत एक मिनट में दो खंभों के 50 मीटर है, तो ये मीटर आ गया। अब मीटर हो गया। अब मीटर को कितने, 1700 मीटर वो एक मिनट में तय करता है बच्चों, एक मिनट में पार कर लेता है, तो 1700 बटे कितने करेंगे, मैं यहाँ पे 60 करने वाला हूँ, 60। अब यहाँ पे पूछा क्या है, रफ्तार कितनी बताइए किलोमीटर प्रति घंटा में। देखिए किलोमीटर अब यहाँ पे कम है, मीटर प्रति सेकंड है ये। मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा बनाने के लिए बच्चों ज़्यादा बटे कम की गुना करनी पड़ेगी, यानी कि अट्ठारह बटे पाँच की गुना करनी पड़ेगी। ये आप समझ जाइएगा। अब अट्ठारह बटे पाँच की क्यों करनी पड़ेगी, अगर किलोमीटर प्रति घंटा है, देखिए किलोमीटर, अगर आप किलोमीटर से किलोमीटर से आप मीटर प्रति सेकंड बना रहे हैं तो पाँच बटे अट्ठारह की गुना करेंगे, यानी कि कम बटे ज़्यादा की गुना करेंगे। अगर आप मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर बना रहे हैं तो अठारह बटे पाँच की गुना करनी पड़ेगी। ये कॉन्सेप्ट आप समझ गए तो आप चुटकियों में ये सवाल निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ से निकालना चाहता हूँ। अब इसे मैं जीरो से जीरो मैं यहाँ से घटा दिया है, यहाँ से करेंगे छत्तीस अठारह हो जाएगा बच्चों, ये पाँच से काटेंगे तो पाँच पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा यहाँ पे, और पंद्रह दो पाँच चौक बीस हो जाएगा। जब आप इसमें गुना करेंगे यहाँ से तीन चौक बारह हो जाएगा, दो और तीन तीन नौ और एक दस, यानी कि 102 किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पे आपका सही सवाल का सही आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। कितने बच्चों को ऐसे सवालों में प्रॉब्लम है कमेंट में जरूर बताइएगा बच्चों, मैं आपके लिए कोई ना कोई सॉल्यूशन जरूर लेकर आऊँगा। आप हमें टेलीग्राम चैनल पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी और बहुत सारे क्वेश्चन मैं वहाँ पे लेकर आता हूँ बच्चों से रिलेटेड, जो कि आपको अच्छे रहेंगे, आपकी जनरल नॉलेज के क्वेश्चन, करंट अफेयर के क्वेश्चन, वहाँ पर सारे ही क्वेश्चन मैं लेकर आता हूँ। आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी आपको जनरल नॉलेज के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर किया करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करो ताकि और बच्चों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारथी ने एक बैंक में इकतीस सौ पच्चीस रुपये जमा किए जिस पर बैंक द्वारा आठ परसेंट साधारण ब्याज वार्षिक देय था। यदि सारथी ने धन पाँच साल के लिए बैंक में रखा हो तो वह कितना ब्याज अर्जित करेगा? बहुत ही अच्छा सवाल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ज़्यादातर ऐसे सवाल बन जाते हैं अगर आपने देखा होगा तो। चलिए देख लेते हैं इस सवाल को किस तरीके से आपको करना है। देखिए पी आर टी बटे हंड्रेड, ये चीज़ तो आपको याद रख लेनी है, पी आर टी बटे हंड्रेड, ये पी आर टी बटे हंड्रेड क्या है? देखिए मूलधन दर, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ आप करेंगे तो आपका साधारण ब्याज निकल के आपका डायरेक्टली आ जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे ये बता रहे हैं इकतीस सौ कुछ रुपये यहाँ पे इन्होंने अर्जित किए हैं, यानी कि इकतीस सौ पच्चीस रुपये दिए किसी को ब्याज पे, कितने परसेंट पे? आठ परसेंट पे दिए हैं बच्चों, आठ परसेंट गुना कितने, पाँच साल के दिए हैं बटे हंड्रेड अगर आप करेंगे तो डायरेक्टली आप आंसर निकाल पाएंगे। किस तरीके से निकालेंगे यहाँ पे आपको बता दूं मैं थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए बीस पंजे सौ हो जाएगा, यहाँ पे बीस से मैं इसको निकाल दूंगा, उसके बाद मैं यहाँ से दस यहाँ पे कट काटूंगा और यहाँ पे चार निकालूंगा, यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा। अब पाँच से आप इसे काटेंगे, पाँच छंग तीस हो जाएगा, पाँच दूनी दस और पाँच पंजे पच्चीस, इस तरीके से। अब जब आप इसे दो में गुना करेंगे तो आपको पता चलेगा छह दूनी बारह दूनी बारह सौ पचास रुपये आपका यहाँ पे आ जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से आप निकाल पाए हैं, यानी कि बारह सौ पचास रुपये यहाँ पे साधारण ब्याज ये अर्जित करेंगे। पूछा क्या है बच्चों इन्होंने, साधारण ब्याज ही पूछा है, तो आपने बहुत ही आसान तरीके से ये निकाल लिया। आप डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, आठ और पाँच की गुना करके चालीस परसेंट निकाल देते, तीन हज़ार एक सौ पच्चीस का चालीस परसेंट बारह सौ पचास होता है। आप इस तरीके से भी इन सवालों को निकाल सकते हैं। आपको अगर ये फॉर्मूला याद है, पी आर टी बटे हंड्रेड, ये आपको याद रख लेना है, मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ, तो आप बहुत ही ईजी तरीके से ये सवाल निकाल सकते हैं बच्चों।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक ऑफिस में कुर्सियों और मेज की संख्या का अनुपात नौ अनुपात सात है। ये क्वेश्चन पिछले आपका यूपी पुलिस में पूछा गया था। यदि कुर्सियों की संख्या मेज की संख्या से बयालीस अधिक है तो ऑफिस में कुर्सियों की संख्या कितनी है। बच्चों यहाँ पे अगर मैं आपको डायरेक्टली बताऊं, यहाँ पे आप कुर्सियाँ लिख सकते हैं, यहाँ पे मेज लिख सकते हैं, इस तरीके से। इनकी संख्या नौ है, इनकी संख्या सात है, और इसने कहा है कि कितनी अधिक है, बयालीस अधिक है। बच्चों उसके हिसाब से बयालीस अधिक है, आपके हिसाब से कितनी अधिक है कुर्सी मेज से कितनी अधिक है या मेज से कुर्सी कितनी अधिक है, दो अधिक है, तो इसके हिसाब को अपने हिसाब से भाग दे दो बच्चों, कितना आ जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। अब आपसे क्या पूछा है, अब इक्कीस है तो क्या पूछा है, आपके ऑफिस में कुर्सियों की संख्या, कुर्सियों की संख्या नौ है तो गुना कर दीजिएगा बच्चों। यहाँ से अगर आप इसके गुना करेंगे तो नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, तो एक सौ नवासी आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी में आपका सही है, तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल सही हो जाता है बच्चों। तो इसी तरीके से बच्चों आपको अपने क्वेश्चन निकालने हैं और ज़्यादा समय नहीं देना है, एक मिनट में आप अच्छे तरीके से अपने क्वेश्चनों को निकाल पाएंगे। तो बच्चों आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।